नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव, मैं आपका Acharya Dev. आज इस वीडियो पे बात करेंगे प्रसन्नता की राशि, मुक्ति की राशि, खुशी की राशि, अपनों के सुख के पीछे भागने वाले जो लोग हैं, मीन राशि। मीन राशि किसकी राशि है? मुक्ति की राशि है, प्रसन्नता की राशि है। अपनों के सुख के पीछे भ्रमण करती रहती है, भाई तुम लोग सुखी रहो, बच्चे सुखी रहें। नया वर्ष 2024 कैसा जाएगा, उसके साथ जनवरी में आपका आगाज कैसा होगा, तो जनवरी 2024 कैसा जाने वाला है। तो पहले आपको नौ वर्ष के मंगल में शुभकामना। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए, राधे राधे करते रहिए। यत्र तत्र सर्वत्र आपकी यश पताका, आपकी ध्वजा लहराती रहे। और साथ में हमारे चैनल को आप सपोर्ट करते चलिए, सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। तो सबसे पहले काया राखे धर्म है, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। तो भी चूंकि आपके गुरुदेव वक्री थे तो वक्री गुरु में थोड़ी स्वास्थ्य संबंधी परेशानी है। इस समय आपको अपने खान पान पे विशेष ध्यान रखना चाहिए, हेल्थ पे विशेष ध्यान, वजन बढ़ने की संभावनाएं बन रही हैं। और भाई मध्य प्रदेश, ये जो हमारा पेट है ना, इसको हम बोलते हैं मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ठीक है ना तो पूरा भारत ठीक है, और मध्य प्रदेश में प्रॉब्लम आ गई तो फिर पूरे शरीर में प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगी। तो गुरु महाराज सेकंड हाउस में जा रहे हैं। सेकंड हाउस के गुरु को भोजन भट्ट कहते हैं। क्या यहाँ पे गुरु को खाना खाना अच्छा लगता है, खाना खा के सो जाना अच्छा लगता है। किंतु फर्स्ट जनवरी से ही प्लस आपके साथ क्या हो रहा है, इकतीस दिसंबर से गुरु महाराज मार्गी हो रहे हैं। और मार्गी कहाँ हो रहे हैं? केतु के अश्विनी नक्षत्र में, जिसको बोलते हैं योद्धा नक्षत्र। तो डेफिनेटली आप यहाँ से स्पीड पकड़ रहे हैं। आलस्य को आप राधे राधे कर देंगे, आलस्य को विदा कर देंगे, आलस्य जाएगा, यहाँ से आप स्पीड पकड़ेंगे। लेकिन हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक सकारात्मक एक नकारात्मक। तो गुरु अश्विनी नक्षत्र में चल रहे हैं, वाणी थोड़ी सी फास्ट होगी, ए के फोर्टी सेवन की तरह आप बोलना शुरू करेंगे। और जल्दबाजी में की गई वार्ता थोड़ा सा अपनों को दुख पहुंचाती है, क्योंकि केतु के नक्षत्र में है, इसलिए वाणी के द्वारा या शीघ्र बोलने की वजह से आप रिश्तों में खटास ला देंगे। तो रिश्तों में खटास ना आए इसके अच्छा होगा। देखिए, परमात्मा ने हमें दो कान दिए हैं और मुख एक दिया है। इसका सीधा सा मतलब है हमें अधिक सुनना चाहिए और बोलना कम चाहिए। तो कम बोलिए, खुश रहिएगा। बेहतर समय है धनात्मक रूप से और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी बेहतर माह आपके लिए आरंभ हो रहा है। तो आरंभ आपका प्रचंड है। आपके कुंडली में मंगल महाराज जो हैं आपके भाग्य के स्वामी और मंगल महाराज धन के स्वामी। धनात धर्म इस कलिकाल में, कलिकाल में नहीं आदिकाल से। देखिए पैसा जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। खुदा नहीं है लेकिन खुदा से कम भी नहीं है, खुदा जैसा ही है भाई। और धन है तो आप धर्म का काम कर सकते हैं, काम कर सकते हैं और मुक्ति के मार्ग पे बढ़ सकते हैं, क्योंकि संसाधन तो चाहिए ना।
इसलिए धन बहुत जरूरी है। तो धन का स्वामी आपके कुंडली में कर्म के घर में चलेंगे, धन का स्वामी ही कर्म में चलेंगे, भाग्य का स्वामी कर्म में चलेंगे। बहुत सुंदर योग है। निश्चित रूप से 28 तारीख दिसंबर के बाद जब मंगल महाराज का गोचर आपके कर्मा भाव में हो रहा है, तो कर्म में आप आगे बढ़ेंगे, काम में आप स्पीड पकड़ेंगे। तो आपकी जो नौकरी में परेशानी आ रही थी, वर्किंग प्लेस पे परेशानी आ रही थी, पिता से संबंधों में थोड़ी सी चिक-चिक हो रही थी, वो सारी चीज़ें यहाँ पे ठीक होते हुए दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे एक बहुत सुंदर योग बन रहा है आपके लिए, उसको बोलते हैं आपके मंगल और गुरु का आपस में राशि परिवर्तन। राशि परिवर्तन राजयोग की तरह माना जाता है, एक तरह से राजयोग, राशि परिवर्तन राजयोग बोलते हैं। मंगल गुरु के मूल त्रिकोण राशि में, धनु राशि में, और मंगल, गुरु महाराज मंगल के मूल त्रिकोण राशि मेष राशि में, तो मूल त्रिकोण में दोनों का एक्सचेंज हो रहा है। यह राशि परिवर्तन निश्चित रूप से आपको दुविधाओं से, परेशानियों से मुक्त करने वाला है। और मंगल मांगलिक कार्यों का जनक है, इसलिए मंगल मंगल करेंगे, डेफिनेटली करेंगे। बस हनुमान जी की थोड़ी सी उपासना आराधना करते रहिए, अपने गुरुजनों को प्रणाम करके चलते रहिए, परिणाम आपके पक्ष में आएगा, कोई डाउट ही नहीं है। आपके कुंडली में बुध महाराज बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करने वाले हैं भाई। बुध बुद्धि के स्वामी है, बुध आपके कुंडली में सुख के स्वामी है, बुध व्यापार के स्वामी है, और बिना व्यापार के पैसा आता नहीं। ज़्यादातर लोग बोलते हैं ना कौन से मंत्र जाप करें या क्या करें। देखिए भाई, आप पहले तो कुछ नौकरी या व्यवसाय करें। आप जब व्यवसाय या नौकरी करेंगे तभी पैसा कमाएंगे, बैठे बैठाए आपको पैसा नहीं मिलेगा। आप शंकराचार्य नहीं हैं, ठीक है ना। कनक धारा स्त्रोत पाठ करके स्वर्ण वर्षा करा लेंगे, ये सामर्थ्य हमारे आप में से किसी को नहीं है। या घर में कुछ ला के रख लेंगे तो लक्ष्मी जी ऐसी गिरना शुरू हो जाएंगी। अगर यंत्र ला के रखने से लक्ष्मी जी गिरना शुरू हो जाएं, आना शुरू हो जाएं, तो यंत्र ही क्यों बेचा जाए? उसी यंत्र को रख के खुद पैसा कमा लें, क्यों बेचें भाई, टीवी पे ऐड दें। तो इन चीज़ों से बच के रहिएगा। मेहनत ही, देखिए, पुरुषार्थ के द्वारा ही भाग्य जगेगा। पुरुषार्थ और भाग्य दोनों एक रथ के दो पहिए हैं। पहले पुरुषार्थ है, उसके बाद भाग्य है। तो कर्म के द्वारा ही फल की प्राप्ति होनी है। इसलिए आपके जो बुध महाराज हैं, स्टार्टिंग में भाग्य के घर में है, सात जनवरी को आपके धनु राशि में जाएंगे, व्यापार के दृष्टिकोण से बेहतर परिणाम देंगे। ध्यातव्य रहे, आपके ज़्यादातर ग्रह जनवरी माह में आ, मूल नक्षत्र का प्रभाव लेके चलेंगे। मूल, मूल मतलब जड़ से जुड़ना, मूल मतलब परंपराओं का वाहक बनना, परंपराओं के साथ चलना। यदि आप परंपराओं के साथ चल रहे हैं, परंपराओं के वाहक हैं, तो डेफिनेटली आपको लाभ मिलेगा। यदि आप कुल परंपरा मान मर्यादा से हट कर काम कर रहे हैं तो फिर यह नक्षत्र आपको सवारी नहीं करने देगा। भाई हर चीज़ के नियमावली होते हैं।
गाड़ी में बैठो ना, सीट बेल्ट लगा लो। सीट बेल्ट लगाने से क्या होता है, जब धक्का लगेगा या गाड़ी के एक्सीडेंट होगा तो आपका सर जाकर टकराएगा नहीं, बच जाओगे। तो परंपराओं का वहन करते रहिए, परेशानियों से बच जाएँगे। ठीक, आपके कुंडली में शुक्र महाराज बहुत महत्वपूर्ण भूमिका नहीं अदा करते, किंतु शुक्र आपके आयु के कारक हैं, साथ में पराक्रम के कारक हैं, और ये आपके 18 जनवरी से धनु में होंगे, 18 जनवरी तक भाग्य में होंगे। तो ये यहाँ पे शुक्र मंगल युति, थोड़ा सा वर्किंग प्लेस पे सावधानी के साथ चलिएगा। जो भागने की गति है ना, हाँ, वो आपको परेशानी का सबब दे सकती है। यद्यप यहाँ पे गुरु महाराज की नवम दृष्टि आपके कर्मा भाव पे होने से गुरु महाराज उसको संभाल लेंगे, लेकिन फिर भी ध्यातव्य रहे, ध्यान दीजिएगा। सूर्य नारायण आपकी कुंडली में बहुत अच्छा रोल अदा नहीं करते। सूर्य महाराज आपके खष्टेश हैं और ये भी पंद्रह जनवरी तक यहीं पे रहेंगे। तो खष्टेश का जब कर्मा में प्रवेश होना तो सरकार से फायदा होता है। और ध्यान ये रखिएगा कि सूर्य नारायण गुरु की राशि में जा रहे हैं और गुरु सूर्य नारायण के पर गुरु महाराज की दृष्टि रहेगी। किसकी दृष्टि रहेगी? गुरु महाराज की दृष्टि रहेगी। इसलिए सूर्य नारायण यहाँ बुरा फल नहीं देंगे। तो सरकार या सरकारी नौकरी, सरकारी टेंडर, सरकार के प्रोजेक्ट से आपको फायदा होगा। फायदा कब होगा? जब आप अपने पिता से संबंध मधुर रखेंगे। वर्तमान युग की बड़ी विडंबना, वर्तमान युग की नहीं, आदिकाल से बड़ी विडंबना रही है। भगवान राम के रथ को किसने पकड़ा? लव कुश ने पकड़ा। भगवान शिव के बातों का इग्नोर किसने किया? कार्तिकेय ने किया। अब देखिए परंपरा वही रही है। भगवान कृष्ण के बातों को किसने इग्नोर किया? उनके पुत्र शाम्ब ने इग्नोर किया। राम जी को रथ कौन पकड़ सकता था, लेकिन उनके पुत्रों ने आके पकड़ लिया, बोला आओ ताल ठोकते हैं। ठीक, तो ये पिता पुत्र की जो थ्योरी है ना, ये स्टार्टिंग से टकराती हुई चल रही है। ठीक है ना। तो यहाँ पे जो स्थिति बन रही है वो ये बन रही है कि आप अपने अगर पिता का सम्मान नहीं कर सकते तो फिर आपको मान सम्मान नहीं मिलेगा। और हमारे बीच में ज़्यादातर हम अपने संबंधों में खटास पैदा कर देते हैं, संबंधों को, क्योंकि सुख संबंधों से मिलता है, अपनों से मिलता है। इसलिए सुखी होना चाहते हैं तो अपनों को, अपनों से हार जाना सुख का मूल कारण है। जीत जाएँगे तो आप तो जीत जाएँगे, लेकिन सुख हार जाएगा। राहु महाराज आपके लगन में है, राहु अभी रेवती नक्षत्र में चल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आठ जुलाई तक राहु सुंदर फल देंगे। केतु सप्तम भाव में है, थोड़ा जीवन साथी का तेज बढ़ेगा, जीवन साथी की बातें थोड़ी तेजस्वी होंगी, लेकिन आइडियाज ऐसे होंगे बैलेंस करने के लिए उनके आइडिया बहुत अच्छे होंगे। तो उनके आइडिया को लेते रहिए और उनका ध्यान रखते रहिए, क्योंकि वो आपको व्यापार में सुख में बहुत महत्वपूर्ण सहयोग प्रदान करने वाले हैं। तो बेहतर समय है, हो सके तो शुक्र की चीज़ों का दान करिएगा, गुरु की चीज़ों का दान करिएगा, जनवरी माह वैसे प्रयागराज कुंभ में मेला लगने वाला है, तो अभी तो नहीं, 2025 में यदि आप कुंभ आते हैं तो आपका स्वागत है। रहने खाने का टेंशन मत रह लीजिएगा, आइएगा, आपके लिए पूरी व्यवस्था करने की हमने प्लान बना रखी है। और इस बीच आप प्रयागराज जाते हैं तो स्नान करके या पवित्र सरोवर में स्नान करना और खासकर मकर संक्रांति पे दान करना बहुत अच्छा रहेगा। तो गुड़ का दान करना, तिल का दान करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए, राधे राधे करते रहिए।